हेलो बच्चों, वेलकम बैक। तो इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं Unitary Method के बारे में। Unitary Method में बहुत इजी है, जो आपको मनी वाला चैप्टर है ना, उसी के अंदर ये Unitary Method भी हो सकता है आई हो। तो चलिए इसको समझते हैं पहले कि क्या होती है Unitary Method और हम इसको कैसे यूज कर सकते हैं, कब यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो एग्जाम्पल के जरिए समझते हैं पहले। अब मान लीजिए यहाँ पे एक बच्चा है जिसका नाम है अभिषेक, ठीक है। तो अभिषेक ने तीन आइसक्रीम ली, ठीक है, तीन आइसक्रीम ली अभिषेक ने, और वो तीनों आइसक्रीम के कुछ पैसे देगा, राइट। तो उसने तीन आइसक्रीम के पैसे दिए रुपीस थर्टी, ठीक है। तो तीन आइसक्रीम के उसने रुपीस थर्टी दिए, तो एक आइसक्रीम का कितना होगा, एक आइसक्रीम का कितना होगा, तो ये जो थर्टी है उसको आप डिवाइड करेंगे, यहाँ पे थ्री था ना, थ्री के बदले क्या हो गया, वन हो गया, मतलब आपको डिवाइड करना है थ्री से। तो थर्टी डिवाइड बाय थ्री क्या हुआ, टेन हुआ ना। एक आइसक्रीम का कितना आया, टेन रुपीज। या तो फिर आप यहाँ पे देखिए कि अभिषेक ने मान लो कि चार आइसक्रीम खरीदी, कितनी, चार आइसक्रीम, ठीक है, चार आइसक्रीम का उसने दिया थर्टी सिक्स रुपीज, ओके। और फिर वो फाइंड आउट करता है कि भाई एक आइसक्रीम कितने की पड़ी होगी, तो थर्टी सिक्स डिवाइड बाय, यहाँ पे देखो वन के बदले पहले क्या था, फोर था ना, तो यहाँ पे डिवाइड बाय फोर करेंगे तो आंसर क्या आ रहा है, नाइन आ रहा है, ठीक है। तो दो तरह की आइसक्रीम है, एक ये वाली आइसक्रीम और एक ये वाली आइसक्रीम। एक आइसक्रीम यहाँ पे पड़ रही है दस रुपए की और एक आइसक्रीम यहाँ पे पड़ रही है नौ रुपए की। तो अभिषेक को फायदा किसमें होगा, अभिषेक को फायदा इसमें होगा ना कि ये एक आइसक्रीम जो है वो नौ रुपए की है, वो ज्यादा अच्छा रहेगा, है ना। लेकिन अगर वो देखता कि भाई तीन आइसक्रीम तीस रुपए की है और चार आइसक्रीम थर्टी सिक्स रुपए की, तो वो सोचेगा अरे यार यहाँ पे थर्टी सिक्स रुपीज लग रहा है, यहाँ पे थर्टी लग रहा है। नहीं, वो गलत होगा। पहले हमें फाइंड आउट करना पड़ेगा कि वो जो भी चीज है उसका वन क्वांटिटी खरीदने में हमें कितना पैसा लगता है। अगर वन क्वांटिटी खरीदने में हमें पैसा कम लग रहा है, दोनों में कंपेयर किया, तब हम लोग जान पाएँगे ना कि कौन सा सस्ता है और कौन सा महँगा है, है ना। तो ये जो मेथड होती है ना बच्चों, जिसमें आप एक क्वांटिटी फाइंड आउट करते हो, राइट, आप उसमें क्या करते हो कि उस चीज की एक क्वांटिटी का प्राइस कितना होगा वो फाइंड आउट करते हो, उसी को Unitary Method बोलते हैं, ठीक है। मैं आपको एक बार फिर से इसको एक और एग्जांपल समझा दूँगा तो आपको थोड़ा ठीक रहेगा, ठीक है। साथ में आप अपनी नोटबुक में नोट डाउन करते रहिए बच्चों कि Unitary Method को समझने के लिए आपको जितने भी एग्जाम्पल मैं यहाँ पे दूं पहले वो नोट डाउन कर लीजिए, फिर आप कीजिएगा आगे, ठीक है। चलिए, मान लीजिए कि पाँच नोटबुक्स हैं। कितनी नोटबुक है? पाँच नोटबुक है। और पाँच नोटबुक का कॉस्ट जो है वो है फोर्टी रुपीज। वैसे तो नहीं होता, तो चलो मैं यहाँ पे फोर हंड्रेड कर देता हूँ, ठीक है। पाँच नोटबुक्स का कॉस्ट क्या है? फोर्टी रुपी, फोर हंड्रेड है, ठीक है, फोर हंड्रेड रुपीज। वैसे ही आपको बोला है कि एट नोटबुक्स का कॉस्ट कितना होगा, एट नोटबुक्स का कॉस्ट कितना होगा फिर, ठीक है, वो आपको फाइंड आउट करना है। और आपको बोला है कि आपको यूज क्या करना है, आपको यूज करना है Unitary Method. कौन सी मेथड? Unitary method आपको यूज करनी है। तो Unitary Method बच्चों यूज करने के लिए पहले आप क्या करोगे, पहले आप एक नोटबुक का कॉस्ट फाइंड आउट करोगे, ठीक है। एक नोटबुक का कॉस्ट जब मिल जाएगा उसके बाद आप एट नोटबुक्स का कॉस्ट फाइंड आउट करोगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पहले फाइव नोटबुक्स का कॉस्ट कितना था, फोर हंड्रेड था। तो एक नोटबुक का कॉस्ट कितना है, तो ये फाइव के जगह पे आप वन ला रहे हो ना, तो आप फाइव को डिवाइड बाय फाइव करोगे तो अभी तो वन आएगा। तो आप यहाँ पे क्या करोगे, आप यहाँ पे ये जो फोर हंड्रेड है ना, फोर हंड्रेड को डिवाइड बाय फाइव करोगे। यहाँ पे फाइव के बदले वन आ गया, राइट, फाइव के बदले क्या आ गया, वन। तो ये फाइव कहाँ गया, ये फाइव गया इस तरफ, ऐसा मान लीजिए, ठीक है। याद रखने के लिए, समझने के लिए मैं आपको बता रहा हूं। तो four hundred divide by five, five eight जा फोर्टी, यहाँ पे एक जीरो, यहाँ पे एक जीरो, कितना हुआ यहाँ पे एट्टी। सो एक नोटबुक का कॉस्ट कितना है, एट्टी रुपीज। तो आठ नोटबुक का कॉस्ट कितना होगा, so eight into eighty, that will give you six four zero, इतना रुपया, ठीक है। तो I hope आपने ये नोट डाउन किया होगा, आपने समझा होगा इसको। अगर नहीं समझा है, नोट डाउन नहीं किया बेटा, तो एक बार मैं इसको फिर से समझा देता हूं। एक और एग्जांपल देके आपको समझा रहा हूं इस बार, ठीक है। हम लोग एक्सरसाइज स्टार्ट करें उससे पहले मैं एग्जांपल देके आपको समझाऊँगा यहाँ पे, ठीक है। चलिए अब मान लीजिए यहाँ पे मैं लेता हूं पेन, ठीक है, पेन्स। यहाँ पे सपोज आठ पेन है और आठ पेन का कॉस्ट है सपोज वन सिक्सटी रुपीज। आठ पेन का कॉस्ट कितना है, वन सिक्सटी रुपीज। और आपको पूछा है फाइव पेन्स का कॉस्ट कितना होगा, पाँच पेन का कॉस्ट कितना होगा, वो आपको फाइंड आउट करना है। और बोला है आपको फाइंड आउट कैसे करना है, आपको फाइंड आउट करना है बाय Unitary Method. कौन सी मेथड? Unitary method. तो आपको पता है बेटा Unitary Method में अगर आपको फाइंड आउट करना है तो पहले आपको एक क्वांटिटी का प्राइस फाइंड आउट करना पड़ेगा ना, कि भाई एक पेन का प्राइस कितना होगा, right. So you need to find out cost of one pen first. तो यहाँ पे तो आठ पेन दी हुई है ना, कलर चेंज करूँ थोड़ा ठीक लगना चाहिए भाई, यस। यहाँ पे आठ पेन दी है, आठ पेन का कॉस्ट कितना है, 160 है, ओके। तो वन, वन पेन का कॉस्ट कितना होगा, तो ये आठ के बदले, ये एट के बदले क्या हो गया, वन हो गया। बेटा एट के बदले वन कब होता है, जब आप एट को डिवाइड बाय एट करोगे तभी ना, यहाँ पे डिवाइड बाय एट करोगे तभी ना बेटा। तो जो यहाँ पे किया है वो इधर भी करना होगा, या फिर यहाँ से एट उठ के मान लो इस तरफ अगर आ गया तो डिवाइड बाय एट हो गया, ठीक है। तो क्या आएगा, 160 divide by eight, what is the value, so eight to ज़ा सिक्सटीन, यहाँ पे जीरो। तो एक पेन का कॉस्ट कितना आया बेटा, एक पेन का कॉस्ट आया ट्वेंटी रुपीज। अब आपको एक पेन का अगर कॉस्ट मिल गया तो आपको पाँच पेन का कॉस्ट आराम से मिल सकता है, है ना। पाँच पेन का कॉस्ट कितना होगा, तो फाइव लिख दो और मल्टीप्लाई बाय एक पेन का जो कॉस्ट था ना वो, तो यहाँ पे five into twenty, that is how much, that is rupees one hundred. Done, ठीक है। एक और एग्जाम्पल, इस बार लास्ट एग्जाम्पल है समझाने के लिए, ठीक है बेटा। फिर बाद में आप इस वीडियो को रिवाइंड करके भी देख सकते हो ना, पॉज करके देख सकते हो, जितनी बार होना है देख सकते हो। तो क्या होता है कि आपको अगर एक बार समझ नहीं आया तो दूसरी बार देखते वक्त क्या पता समझ में आ जाए, तीसरी बार देखते वक्त समझ में आ जाए, है ना। या तो फिर एक और एग्जाम्पल दूँ तब आपको थोड़ा समझ में आ जाए, राइट। तो एक और एग्जाम्पल, इसका आप लास्ट एग्जाम्पल, इसके बाद एक्सरसाइज करेंगे, ठीक है। So one more example, suppose, uh, मेरे पास है, uh, पाँच, सॉरी नहीं पाँच नहीं, सेवन, मेरे पास सेवन वाटर बॉटल है, water bottles, I have seven water bottles और उनका कॉस्ट है सपोज फोर नाइन जीरो जीरो, बहुत ही कॉस्टली वाटर बॉटल हो गई ना। <laughs> ठीक है, तो सेवन वाटर बॉटल है, उनका कॉस्ट है फोर थाउजेंड नाइन हंड्रेड, राइट। अब आपको फाइंड आउट करना है कि नाइन वाटर बॉटल का कॉस्ट कितना है, और आपको बोला है कि भाई आपको ना Unitary Method यूज करनी है, Unitary Method. आप सोचो कि सर Unitary Method के बदले कोई और मेथड नहीं है क्या? है ना बेटा, है। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन वाली मेथड है। एक तरफ आप नंबर ऑफ वाटर बॉटल लिखोगे, एक तरफ लिखोगे कॉस्ट। जैसे यहाँ पे आपने सेवन लिखा तो उसके सामने लिखोगे फोर नाइन जीरो जीरो, राइट। एक तरफ यहाँ पे नाइन लिखा और यहाँ पे आप फाइंड आउट करोगे कि कितना होगा। क्रॉस मल्टीप्लाई करके भी तो कर सकते हैं, हाँ, लेकिन अगर Unitary Method बोला है तो आपको Unitary Method यूज करनी पड़ेगी।
यहाँ पे नाइन वाटर बॉटल का कॉस्ट बोला है, तो पहले आप क्या फाइंड आउट करोगे, पहले आप फाइंड आउट करोगे cost of one water bottle, cost of one water bottle, एक वाटर बॉटल का कॉस्ट कितना होगा वो। तो उसके लिए जो यहाँ पे सेवन है ना, होल्ड ऑन जस्ट सेकेंड, यहाँ पे जो ये सेवन है ना, सेवन को हटाना पड़ेगा ना, सेवन को हटा के आप इस तरफ ले जा रहे हो तो यहाँ पे वन बच जाएगा, राइट। ऐसा खाली आप याद रखने के लिए, ठीक है। तो अगर सेवन यहाँ से हट जाएगा, इधर आ जाएगा, तो four nine zero zero divide by seven हो जाएगा, राइट। सेवन यहाँ से चला गया, चला गया यहाँ से, तो क्या बचा यहाँ पे, वन बचा, ऐसा, ठीक है। तो वन वन वाटर बॉटल का कॉस्ट कितना होगा, forty nine hundred divide by seven, तो सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, दो जीरो यहाँ पे है, यहाँ पे दो जीरो, कितना हुआ, एक वाटर बॉटल का कॉस्ट कितना हुआ बेटा, सेवन हंड्रेड, ठीक है। तो हमें नाइन वाटर बॉटल पूछा है ना, नाइन वाटर बॉटल, तो उसका कॉस्ट कितना होगा, तो जो ये नाइन है वो यहाँ पे लिख दिया, और एक बॉटल का कॉस्ट कितना था, ये था ना एक बॉटल का कॉस्ट, तो वो आपने यहाँ पे लिख दिया। नाइन सेवन ज़ा क्या होता है, नाइन सेवन ज़ा सिक्सटी थ्री, और पीछे के ये दोनों जो जीरो हैं वो जीरो यहाँ पे ऐड कर दिया। Done. So the cost of nine water bottles is rupees six thousand three hundred. बहुत ही महँगी वाटर बॉटल है ना। <laughs> मैंने ये एग्जाम्पल के तौर पे खाली लिया है ताकि आपको समझा सकूँ, ठीक है। तो I hope आपको Unitary Method समझ में आ रही होगी, ठीक है। अब उसके बेस पे आप कुछ क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, तो ये रहे वो क्वेश्चंस जो आप ट्राई कीजिएगा, ठीक है। चलिए तो फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, the cost of ten pencils is two hundred sixty six, what will be the cost of four pencils. चलो लिखते हैं यहाँ पे बेटा, तो यहाँ पे मैं लिखूं पहले कॉस्ट ऑफ, जो लिखा है वो पहले है बेटा, cost of ten pencils, ten pencils है उसका कॉस्ट कितना है, that is rupees two hundred sixty six, two hundred sixty six rupees है। तो पहले मुझे फाइंड आउट करना पड़ेगा कॉस्ट ऑफ वन पेंसिल, है ना, कॉस्ट ऑफ वन पेंसिल वो पहले फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, टू हंड्रेड सिक्सटी सिक्स जो है उसको डिवाइड करूंगा। देखो ये टेन की जगह पे क्या आ गया, वन आ गया ना। तो यहाँ पे याद रखना ये जो टेन है वो यहाँ से निकल के किधर आ गया होगा, इधर इसके नीचे। तो यहाँ पे क्या लिखोगे आप, वन जीरो टेन, ठीक है। तो cost of one pencil is what, it is twenty six point six, ठीक है बेटा। ये हो गया एक पेंसिल का कॉस्ट।
अब आपको पूछा क्या था? आपको पूछा था four pencils, right? So cost of four pencils, तो ये ऐसे लिखोगे आप, कॉस्ट ऑफ फोर पेंसिल्स। अच्छा, जिसको ये समझ नहीं आया ना, अगर किसी को ये समझ नहीं आया कि सर ये 266 डिवाइड बाय 10 किया तो 26.6 कैसे आया, तो बच्चों आप प्लीज़ ये डेसिमल वाला वीडियो देख लेना, आप ही की क्लास का है डेसिमल्स वाला वीडियो, वो देख लेना, ठीक है। तो आपको ये पता चल जाएगा कि यहाँ पे कैसे आया। अब कॉस्ट ऑफ फोर पेंसिल क्या होगा, तो four into cost of one pencil, that is 26.6। चलो अब इसको यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लें हम लोग, 26.6 इंटू फोर, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, फोर कैरी टू, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर प्लस टू ट्वेंटी सिक्स, सिक्स कैरी यहाँ पे टू आएगा, टू फोर जा एट, एट प्लस टू टेन। तो डेसिमल के बाद क्या आया, एक आया, डेसिमल के बाद एक नंबर होना चाहिए ऐसा। तो ये आपका आंसर आ गया that cost of four pencils is rupees one hundred six point four. Done. अब देखते हैं, Meera wants to buy seven packets of pasta, ठीक है, उसको सेवन पैकेट्स चाहिए पास्ता के। मीरा को कितने पैकेट खरीदने हैं, सेवन पैकेट्स खरीदने हैं पास्ता के। Find the amount she has to pay if nine packets cost rupees two hundred seventy nine. अब आपको ये फाइंड आउट करना है कि भाई अगर सेवन पैकेट्स खरीदने हैं तो कितना रुपया देना पड़ेगा, जबकि नाइन पैकेट्स का कॉस्ट दिया हुआ है टू हंड्रेड सेवेंटी नाइन। तो अगर नाइन पैकेट्स का कॉस्ट टू हंड्रेड सेवेंटी नाइन है तो सेवन पैकेट्स के लिए उसको कितना रुपया देना पड़ेगा, है ना। तो पहले लिखेंगे जो दिया हुआ है, नाइन पैकेट्स जो दिया हुआ है वो लिखेंगे पहले। Nine packets cost rupees how much, two hundred seventy nine, two hundred seventy nine. और आपको फाइंड आउट क्या करना है, सो यहाँ पे नाइन पैकेट्स का कॉस्ट दिया हुआ है टू हंड्रेड सेवेंटी नाइन। तो सबसे पहले आप निकालोगे एक पैकेट का cost. So what is the cost of one packet, तो उसके लिए आप क्या करेंगे, देखो यहाँ पे नाइन था ना, नाइन के जगह पे अब क्या आ गया, वन आ गया ना, तो ये नाइन कहाँ पे गया, ये नाइन गया इसके नीचे। इस तरह से याद करने के लिए आपको बता रहा हूं। तो यहाँ पे two hundred seventy nine divide by nine करेंगे। अब डिवीजन आपको कहाँ करना है, इसी पेज के साइड में आप डिवीजन कर दीजिए। क्यों ऐसा, ताकि आपके टीचर को पता चले कि आपने डिवीजन अपने से किया है और अच्छे से किया है, राइट। नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, ठीक है, यहाँ पे बचा जीरो और ये नाइन नीचे आएगा, सो नाइन वन ज़ा नाइन, डन, रिमाइंडर जीरो बचा और क्वोशेंट क्या है आपका थर्टी वन। तो यही आपका आंसर है इसमें कि वन पैकेट का कॉस्ट कितना है, रुपीज थर्टी वन। देखो मेन क्वेश्चन क्या था आपका यहाँ पे, मेन था सेवन पैकेट्स का कॉस्ट कितना होगा। तो अगर एक पैकेट का कॉस्ट आपको मिल गया तो सेवन पैकेट्स का कॉस्ट मिल जाएगा।
सेवन पैकेट्स का cost, cost of seven packets, that is seven into thirty one, seven one ज़ा सेवन, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन। सो ये हो गया हमारा फाइनल आंसर। लास्ट में आप क्या लिखेंगे, cost of seven packets is rupees two hundred seventeen. Alright, तो हमने यहाँ पे कितने क्वेश्चन सॉल्व किए, ये फर्स्ट वाला क्वेश्चन सॉल्व किया, फिर ये सेकंड, ठीक है। इसके सिवा यहाँ पे और क्वेश्चंस हैं, ये लास्ट क्वेश्चन मैं सॉल्व कर देता हूँ। अब जो इतने बाकी क्वेश्चन बचे, क्वेश्चन फोर, फाइव, सिक्स और सेवन, वो आप ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको इसमें डाउट आता है तो आप क्या करेंगे, इन सभी क्वेश्चंस में क्वेश्चन फोर, फाइव, सिक्स और सेवन, इनमें अगर आपको डाउट आता है तो आप हमारी जो टेलीग्राम चैनल है ये वाली Descipal, राइट, इस पे आप ज्वाइन हो सकते हैं और अपने डाउट्स उसमें, अ, भेज दीजिएगा, ठीक है। You can send your doubts here. जैसे मैं फ्री होऊँगा मैं आपके डाउट्स को सॉल्व कर दूँगा, ठीक है। चलो let's see. A dozen Alphonso mangoes cost rupees three hundred sixty. So एक डजन अल्फांसो मैंगोज है, उनका कॉस्ट कितना है, rupees three hundred sixty. What amount will be paid for twenty mangoes, ठीक है। तो ये आपको क्वेश्चन समझ में आया कि एक डजन मैंगो है, उनका कॉस्ट कितना है, थ्री हंड्रेड सिक्सटी रुपीज। तो ट्वेंटी मैंगोज का कॉस्ट कितना होगा वो आपको फाइंड आउट करना है। तो पहले आप फाइंड आउट क्या करोगे, पहले आप ढूंढोगे कि भाई एक मैंगो का कॉस्ट कितना है, ठीक है, फिर वो मिल जाएगा तो उसको आप फाइंड आउट करोगे फिर ट्वेंटी मैंगोज का कॉस्ट कितना है। तो बच्चों यहाँ पे दिया है one dozen mangoes, one dozen mangoes का कॉस्ट कितना है, रुपीज थ्री हंड्रेड सिक्सटी, और पूछा है आपको ट्वेंटी मैंगोज का कॉस्ट कितना है। तो पहले आपको ये समझना होगा कि वन डजन का मतलब कितना होता है, ठीक है। सो वन डजन का मतलब होता है ट्वेल्व मैंगोज, कितना, twelve. One dozen means twelve. So twelve mangoes का कॉस्ट आपको दिया है रुपीज थ्री हंड्रेड सिक्सटी। सो पहले आपको फाइंड आउट करना होगा वन मैंगो का कॉस्ट कितना है। आप ये वन मैंगो का कॉस्ट या वन क्वांटिटी का कॉस्ट कब ये सब यूज करोगे, जब आपको Unitary Method बोला है तभी, ठीक है। सो एक मैंगो का कॉस्ट कितना होगा, यहाँ पे देखो इधर ऊपर ट्वेल्व था ना, तो ट्वेल्व के जगह पे अब क्या आ गया, वन आ गया। तो ट्वेल्व कहाँ गया होगा, ट्वेल्व इसके नीचे, थ्री सिक्सटी डिवाइड बाय ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, पीछे एक जीरो, यहाँ पे एक जीरो, कितना हो गया रुपीज थर्टी। सो एक मैंगो का कॉस्ट आपको मिल गया रुपीज थर्टी। उसके हिसाब से आप ट्वेंटी मैंगोज का कॉस्ट फाइंड आउट कर सकते हो easily. Cost of twenty mangoes that is twenty into rupees thirty, तो इसमें क्या करना है, ये नंबर देखो पहले, हाँ टू और थ्री, टू और थ्री को मल्टीप्लाई करो, टू थ्री ज़ा सिक्स, पीछे एक ज़ीरो और ये एक ज़ीरो, मतलब टोटल दो ज़ीरोज। सो आपका आंसर आ गया सिक्स हंड्रेड। लास्ट में आप एक स्टेटमेंट लिखोगे, क्योंकि वर्ड प्रॉब्लम में हमेशा लास्ट में एक स्टेटमेंट लिखना होता है। So cost of twenty mangoes, cost of twenty mangoes is rupees three hundred sixty. Alright, तो इसी के साथ ये वीडियो फिनिश होता है। आप लोगों को क्या करना है, आप लोग को ये क्वेश्चन फोर, फाइव, सिक्स और सेवन एक बार ट्राई करना है। अगर नहीं आता तो आप मुझे डाउट पूछ सकते हैं। कहाँ पे डाउट पूछेंगे आप मुझे, ये है हमारी टेलीग्राम चैनल जिसका नाम है Descipal, ठीक है। तो इस telegram चैनल में अगर आप जुड़ेंगे तो उसके हिसाब से आप अपने डाउट्स वहाँ पे रख सकते हैं, और जैसे मुझे टाइम मिलेगा मैं आपके डाउट सॉल्व कर दूंगा। ऑलराइट बच्चों, thank you so much for joining, God bless you all, bye bye.